हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकार किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो parts में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि total 3 stages होती है इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका Paper आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो Paper आते हैं GS का Paper, CSAT का Paper जो की Objective होता है इसके बाद जो Mains Paper होता है Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं जी हां Optional Subject के Paper होते हैं आपके GS के Paper होते हैं आपके Qualifying Nature वाले Paper होते हैं Language Paper होते हैं इसके बाद आता है Interview आए एस Examination का Interview तो पूरे इंडिया में काफी ज़्यादा Famous है कितना Tough माना जाता है Personality, Development, Classes इसके लिए बहुत ज़्यादा सरूरी है Students के लिए और इसे के साथ इसके Paper में Negative Marking भी होती तो Please, Answers गलत मत कीजिए, गलत आंसर डिक मत कीजिए अगर आप Question में बिलकुल Sure हैं तब ही उस Question को आप चौर्म कीजिए उस Question को Attempt कीजिए Otherwise, Negative Marking से, 0.1 Negative Marking से भी आपके Ranking में काफी असर पड़ जाता है लखो रांकिंग में असर पड़ता है तो इस चीज़ का प्लीज ध्यान दीजिए, Negative Marking में बिलकुल मत पड़िए दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान की राजधानी जैपूर की जैपूर बहुत ही ज्यादा Famous है विजिटिंग प्लेसिस के लिए, रजवारा स्टाइल के लिए, चौकी धानी के लिए बहुत ही फेमस शहर है और इसी शहर में बहुत सारे बच्चे Government Jobs की प्रप्रेशन्स भी कर रहे हैं राजस्थान के एक्साम्स बहुत सादा Famous है इस वीडियो में आपको बहुत सारी information मिलेगी जैपूर में प्रप्रेशन्स करने वाले बच्चों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा helpful है तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जहां हमने top 10 rankings की बात करी हैं कौन सी rank पर कौन सा institute है और हर institute के बारे में एक शॉट कर डिटेल हमने आपको अलरड़ी एक वीडियो में अपलोड कर कर देती है जिसमें सभी institute की शॉट डिटेल्स आपको एक ही जगया पर मिल जाएगी उस वीडियो का link नीचे description box में मचूद है आप वहाँ जाग करके उस page को visit कर सकते हैं उस वीडियो को देख सकते हैं और सभी institute की details वहां से ले सकते हैं इसके अलावा एक single institute के बारे में हमने सभी एक single institute के बारे में इसके अलावा अगर हम बात करें की लिस्ट की तो मैं आपको वो लिस्ट दिखा दिना चाहती हूँ आप देख सकते हैं कौन सी रैंक पर कौन सा institute module है अब बात करते हैं हम आज के coaching institute की दोस्तों आज मैं बात करने वाली हूँ चानग्या IES institute की चानग्या IES institute बहुत ही जादा फेमस है पूरे इंडिया में है पूरे इंडिया के हर बड़े शहर में इनकी ब्रांचेस आपको जरूर तिखाई देंगी यह ब्रांचेस आपको बहुत ही बेस्ट वे में पढ़ाती हैं और अपने अपने शहर के तॉप 10 म ये ज़रूर आती है और जैपुर बरांच की बात करें तो जैपुर बरांच में चानव किस अच्छा कोचिंग INSTITUक यानि सबसे BEST WAY में यह को PROPARIALLYS करवाते हैं इनके FEETURS की बात करें तो इनके FEETURS आपके सामने डिस्वीर पर मअचुद है ये institute बहुत ही अच्छा institute है और इस location में बहुत ही ज्यादा famous है जी हाँ, इस institute में आपको study material course के साथ ही provide किया जाता है जो की बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है research करकर बनाया जाता है, exports द्वारा बनगाया जाता है इस के another test series भी आपको provide की जाती है इनका infrastructure भी बहुत जादा अच्छा है और इनका results भी बहुत जादा अच्छे ले में improve हो रहा है यानि हर साल इनके coaching institute से बहुत सारे बच्चे exams qualify करते हैं और वो बच्चे आपसे द्वारा मिल करके अपना experience share करते हैं किस तरीके से उन्हों ने इस exam की preparation करी थी और वो चीजें आपको किस तरीके से help कर सकती हैं आपके exam को qualify करने के लिए तो दोस्तों इनकी details आपके सामने screen पर मौजूद है आप इन्हें visit कर सकते हैं आप इन्हें contact कर सकते हैं और और जादा details के लिए आप हमारी page को भी visit कर सकते हैं हमारी page का link नीचे description box में मौजूद है किजिए हमारे channel को subscribe किजिए और bell बटन को press करना पिल्कुल मत भूलिए क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये videos लेकर के आती हैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नई location की एक नई वीडियो की एक नई information के साथ हम मिलेंगे तब तब के लिए अपनी preparation को जारी रखिए all the bell